नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Anurag, welcome back to Research Alpha. आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंग्लिश ग्रामर के पर्सपेक्टिव से। सो, हमें ये समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि सेंटेंस में Clause का काम क्या रहता है। तो आज हम Clause के बारे में बात करेंगे कि कैसे सेंटेंस में हम Clause को आइडेंटिफाई करते हैं और Clause का काम क्या होता है सेंटेंस में, इसको हम अच्छे से जानेंगे और फिर सेंटेंस के माध्यम से हम Clause को आइडेंटिफाई करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि Clause क्या होता है। जैसे कि हमने रिसेंट classes में फ्रेज की बात की थी, आज हम Clause की बात करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इंग्लिश ग्रामर का, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर हमको इंग्लिश अच्छे से सीखनी है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, Clause. Clause की पहले मीनिंग जान लेते हैं। बाय डेफिनेशन इसको क्या कहा जाता है। A group of words which forms part of a sentence and contains a subject and a predicate is called a clause. So एक ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है जो कि एक सेंटेंस का हिस्सा होता है जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिलती है, उसे हम Clause कहते हैं। हो सकता है कि आपको बाय डेफिनेशन ये अच्छे से ना समझ में आया हो, क्योंकि बहुत टेक्निकली इसमें बात की गई है कि सेंटेंस का एक हिस्सा जिसमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों आता हो उसे हम Clause कहते हैं। हम ये चीज़ जानते हैं कि जो हमारा सेंटेंस होता है वो दो हिस्सों से बनता है। एक हिस्सा होता है सब्जेक्ट, यानी कि वो नाम जिसके बारे में हम बात करेंगे, और जो भी हम बात कर रहे होंगे उसे हम प्रीडिकेट में लेके आते हैं। तो सब्जेक्ट प्लस प्रीडिकेट यह हमारा एक सेंटेंस बन जाता है जो हमें कंप्लीट मीनिंग दे रहा होता है। अब Clause का क्या काम होता है? सेंटेंस में सब्जेक्ट और प्रीडिकेट होता ही होता है, इसी के साथ एक और वर्ड, ग्रुप ऑफ वर्ड्स इसी में जोड़ दिया जाए जिसमें हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिल जाए, उसे हम कह देते हैं Clause. इसको अब हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे। पहले हम मेन सेंटेंस को ढूंढेंगे और फिर वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स को ढूंढेंगे जो एक हमारे सेंटेंस का हिस्सा बना हुआ है और जिसमें हम सब्जेक्ट और प्रीडिकेट ढूंढेंगे और Clause को आइडेंटिफाई करेंगे। तो चलिए सबसे पहला एग्जाम्पल देखते हैं। People who pay their debts are trusted, यानी कि वो लोग जो अपने डेप्ट को पे कर दे उन पे हम भरोसा कर सकते हैं, उन पे भरोसा किया जा सकता है। सो, इसमें अगर हम बात करें तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक सेंटेंस में हमको एक वर्ब और एक सब्जेक्ट मिलेगा, क्योंकि जब सब्जेक्ट एक होगा तो वो एक्शन भी एक ही परफॉर्म कर रहा होगा, सो एक वर्ब भी मिलेगी। तो सबसे पहले देखते हैं कि सब्जेक्ट और प्रीडिकेट इन सेंटेंस में कितने हैं। तो ध्यान से अगर आप देखें तो हम वर्ब पे ध्यान देते हैं। People who pay their debts are trusted, तो आपको एक एक्शन वर्ड पे दिखा और स्टेट रिलेटेड वर्ब आर दिखी, यानी कि यहाँ पर दो वर्ब का यूज किया जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये सेंटेंस में एक और हिस्सा है जिसके साथ सब्जेक्ट और प्रीडिकेट आया हुआ है। सो अब हम कोशिश करेंगे कि इनमें से मेन सेंटेंस को निकालने की। तो मेन सेंटेंस को कैसे निकाला जाएगा, सबसे पहले हम अब ढूंढते हैं सब्जेक्ट को कि सब्जेक्ट यहाँ पर कितने हैं।
एक सब्जेक्ट हमें जो सीधा सीधा दिख रहा है वो है पीपल, और दूसरा कनेक्टिंग वर्ड बन के आया हुआ है जो कि है हमारा हु, और ये पे का सब्जेक्ट है हु। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें इसमें दो सब्जेक्ट और दो प्रीडिकेट यानी कि दो वर्ब मिली। इसका मतलब कि इस सेंटेंस में हमें दो सब्जेक्ट मिले हैं और दो प्रीडिकेट मिले हुए हैं। सो, इससे हमें ये समझ में आता है कि जो सेंटेंस का हिस्सा होगा उसे हमें आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम उसे आइडेंटिफाई कर लेंगे तो उसके बाद जो बचा हुआ हिस्सा होगा वो हमारी Clause बन जाती है। सो, सबसे पहले हम कोशिश करेंगे कि जो मेन सेंटेंस का हिस्सा है उसको निकालते हैं। तो मेन सेंटेंस का जो हिस्सा है वो है आर ट्रस्टेड, ये हमारी प्रीडिकेट हुई, और यहाँ पर दो सब्जेक्ट आए हुए हैं वो है पीपल और हु। तो पे के बगल में ही हु है तो ये पे का सब्जेक्ट है हु, बट पीपल अकेले दिख रहा है यहाँ पर। पीपल का यहाँ पर हमें कहीं भी वर्ब नहीं दिख रही है। सो इसकी वर्ब ये है आर ट्रस्टेड। सो इसे हम सेंटेंस को अगर पूरा करेंगे तो ये बनेगा पीपल आर ट्रस्टेड. ये हमारा मेन सेंटेंस है, पीपल आर ट्रस्टेड. बट इसी के साथ साथ जो हु पे देयर डेब्ट्स है, ये एक हमारे मेन सेंटेंस जो कि है पीपल आर ट्रस्टेड उसका एक पार्ट है जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला। प्रीडिकेट है पे देयर डेब्ट्स और यहां पर सब्जेक्ट है हु। सो इसे हम कहेंगे Clause. क्यों? क्योंकि हु पे देयर डेब्ट्स ये हमारे मेन सेंटेंस जो कि है पीपल आर ट्रस्टेड उसका एक हिस्सा है, और ये जो हु पे देयर डेब्ट्स है इसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिल रहा है, तो इसे हम कह देंगे Clause. सो Clause का मतलब जैसे कि आपको मैंने बाय डेफिनेशन बताया कि एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो कि एक सेंटेंस का हिस्सा हो जिसमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों आए उसे हम Clause कहते हैं। सेकंड सेंटेंस देखते हैं, I think that you have made a mistake. I think that you have made a mistake. तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो हम कोशिश करेंगे इस सेंटेंस में वर्ब को निकालने की और सब्जेक्ट को निकालने की, कितने यहां पर वर्ब और सब्जेक्ट दिए हुए हैं। सो I think, think सोचना, थिंक एक वर्ब हुई, that you have made a mistake, have made ये हमारी दो वर्ब हुई, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि एक ही सेंटेंस में दो वर्ब आई हैं। इसका मतलब कि दो सब्जेक्ट भी आएंगे, इसमें से एक मेन सेंटेंस होगा और उसके अलावा जो एक और वर्ब के साथ जो सब्जेक्ट आएगा वो इस सेंटेंस का हिस्सा होगा जिसमें आपको सब्जेक्ट और वर्ब दोनों मिलेगी, उसे हम क्या कहते हैं, Clause कह देते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम मेन सेंटेंस को ढूंढेंगे कि मेन सेंटेंस क्या है। तो चलिए समझते हैं। I think that you have made a mistake में थिंक और have made ये हमारी दो वर्ब है। अब हम कोशिश करते हैं इनके सब्जेक्ट को ढूंढने की। थिंक का सब्जेक्ट है आई और have made का सब्जेक्ट है यू। यहां पर हमें दो सब्जेक्ट भी दिख गए, आई और यू। अब हम कोशिश करते हैं इसमें मेन सेंटेंस को ढूंढने की, तो वो है I think.
अब मैं सोचता हूं, अब मैं क्या सोचता हूं उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, बट यहां पर ऑब्जेक्ट ना आकर के पूरी एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ गया, पूरी की पूरी एक बात आई है that you have made a mistake, जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला और ये सेंटेंस जो मेन है वो I think है, उसका एक हिस्सा बना हुआ है जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला। सो इसे हम कह देते हैं Clause. Clause क्या होगी? That you have made a mistake, कि आपने गलती की है, मैं ऐसा सोचता हूं। सो मैं ऐसा सोचना, ये हमारा बना सब मेन सेंटेंस और इसका एक हिस्सा मेन पार्ट बन करके आया हुआ है, वो है that you have made a mistake, जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों दिख रही है। सो यहां पर that you have made a mistake बन गया Clause और I think main sentence है। अब हम एग्जाम्पल और देखेंगे और जानेंगे कि कैसे हम एक सेंटेंस में आइडेंटिफाई करते हैं Clause को। देखिए मैंने, मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूं, हमारा जो सेंटेंस होता है उसमें एक सब्जेक्ट और एक प्रीडिकेट होता है और उससे हमारी पूरी बात कंप्लीट हो जाती है। बट उसके अलावा भी कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ रहे हैं और उसमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों आ रहे हैं, तो हम ये कोशिश करेंगे आइडेंटिफाई करने की कि इनमें कहीं ना कहीं Clause का भी यूज हो रहा है। सो चलिए अब हम थर्ड सेंटेंस को देखते हैं। I expect that I shall get a prize, कि मैं उम्मीद करता हूं। अब जो भी मैं उम्मीद करूंगा कोई वो ऑब्जेक्ट होगा, है ना, तभी तो हम कोई उम्मीद करेंगे तो वो कोई चीज ही होगी, तो ऑब्जेक्ट आना चाहिए। सो, यहां पर अगर हम पहले तो हम लोग की कोशिश ये रहेगी कि सेंटेंस में वर्ब को ढूंढे। सो, एक वर्ब हमें दिखी एक्सपेक्ट और दूसरी दिखी शैल गेट। यहां पर हमें दो वर्ब दिखी, इसका मतलब कि दो सब्जेक्ट भी होंगे। एक सब्जेक्ट हुआ आई और एक सब्जेक्ट हुआ आई, यानी कि हमें दो सब्जेक्ट और दो प्रीडिकेट यानी कि दो वर्ब दोनों मिल गई है। इसका मतलब ये हुआ कि एक मेन सेंटेंस में जो सब्जेक्ट और प्रीडिकेट होगा और एक जो दूसरा होगा वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होगा जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिलेगी और वो सेंटेंस का एक हिस्सा बन करके आ रहा होगा, यानी कि पार्ट बन करके आ रहा होगा। सो यहां पर जो मेन सेंटेंस है वो है I expect, कि मैं उम्मीद करता हूं। अब जो भी उम्मीद करूंगा वो कोई ऑब्जेक्ट होगा, बट यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट ना आकर के पूरी की पूरी बात आ गई, ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ गया जिसमें आपको उसके अंदर भी सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिल गए। सो यहां से हमें यह समझ में आया कि ये जो I shall get a prize है ये एक हिस्सा है I expect यानी कि मेन सेंटेंस का, और जिसमें हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला। सब्जेक्ट है आई और शैल गेट अ प्राइज ये हमारा है प्रीडिकेट। सो मैंने आपको बताया कि Clause वो होता है जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो, जो कि सेंटेंस का हिस्सा बन करके आ रहा हो, जिसमें आपको एक सब्जेक्ट और प्रीडिकेट मिले, उसे हम कह देते हैं Clause. तो यहां पर जो Clause है वो होगी that I shall get a prize, जो कि मेन सेंटेंस I expect का एक पार्ट बन करके आया हुआ है और इसके अंदर हमको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला, तो इसे हम कहते हैं Clause.
अब देखते हैं fourth, that you have come pleases me, यानी कि आप आए और ये मुझे अच्छा लगा, ये अच्छा लगता है कि आप आए। सो, यहाँ पर जो हम देखते हैं सबसे पहले कि क्या सब्जेक्ट और प्रीडिकेट है, क्या कितनी सब्जेक्ट और वर्ब यहाँ पर यूज की गई है। सबसे पहले अगर हम वर्ब की बात करें तो वो है have come और दूसरी वर्ब है प्लीजेज। यहाँ पर हमें दो वर्ब दिखी, एक है have come और प्लीजेज, यानी कि दो हमारे सब्जेक्ट भी होंगे। सो have come की जो सब्जेक्ट है वो है यू और प्लीजेस का जो सब्जेक्ट होगा वो ये पूरी की पूरी बात होगी। इसी बात पर ही तो ये क्या हो रहा है, खुश हो रहा है कि आप आते हैं, मुझे ये अच्छा लगता है। सो, ये प्लेसेस का जो सब्जेक्ट होगा वो क्या होगा, ये पूरी एक बात होगी। इस बात में एक वर्ड ना आकर के पूरी की पूरी एक बात आ गई, ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ गए, जिसके अंदर आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दिख रहा होगा, जो कि है subject that you have come में सब्जेक्ट आपको यू दिखा और प्रीडिकेट है have come. सो मैंने आपको बताया कि सेंटेंस का एक हिस्सा जिसमें आपको प्रीडिकेट और सब्जेक्ट दोनों मिलेगा उसे हम Clause कह देते हैं। यहां पर मेन सेंटेंस होगा it pleases मी भी बोल सकते हो या ये इसकी जगह पर आप it use कर सकते हो, it pleases मी, ये हमारा हो जाएगा मेन सेंटेंस। और इट की जगह पर पूरी की पूरी बात आ गई, उसमें हमने ग्रुप ऑफ वर्ड्स देखा जिसमें हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला, इसे हम कह देंगे Clause. प्लीजेस मी हमारा बन जाएगा मेन सेंटेंस। फिफ्थ देखते हैं, he replied that he would come, उसने रिप्लाई दिया। अब वो कुछ रिप्लाई देगा, वो कोई बात होगी, तो जो रिप्लाई देने के बाद जो आएगा वो नाउन आएगी। बट यहां पर क्या हुआ, पूरी की पूरी बात आ गई। He replied that he would come, so उसने रिप्लाई किया। सो सबसे पहले हम वर्ब को ढूंढेंगे, एक है रिप्लाई और दूसरी है वुड कम। यहां पर दो वर्ब है, इसका मतलब कि दो सब्जेक्ट भी होंगे। सो वुड कम का सब्जेक्ट ही और रिप्लाइड का सब्जेक्ट ही। यहां पर हम मेन सेंटेंस को ढूंढते हैं, वो होगा ही रिप्लाइड, उसने रिप्लाई किया। अब जो रिप्लाई किया होगा वो एक पार्ट ऑफ अ सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस का हिस्सा ही होगा, और इस सेंटेंस के हिस्सा जो बन करके आएगा उसमें भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ रहे हैं और वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स में आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों दिख रहे होंगे। सो इसे हम कह देंगे clause, that he would come, ये हमारा Clause बन गया। सिक्स देखते हैं, do you deny that you stole the watch, क्या आप, आप ये डिनाई करते हैं या इनकार करते हैं कि आपने वॉच को चुराया? इनकार करना, अब जो भी चीज इनकार करोगे वो कोई नाउन होगी, कोई चीज होगी, तो वहां पर चीज ना आकर के ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ गए और उसमें हमने देखा कि हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट कितने दिख रहे हैं। सो यहां पर एक वर्ब है डिनाई और उसका सब्जेक्ट you है, दूसरी जगह पर सब्जेक्ट you है और इसका वर्ब स्टोल है। सो यहां पर भी हमें दो वर्ब और सब्जेक्ट मिले, यानी कि इसमें से एक वर्ब और सब्जेक्ट वो मेन सेंटेंस का पार्ट होगा और दूसरा जो वर्ब और सेंटेंस होगा वो पार्ट होगा Clause का। तो मेन होगा do you deny, यही क्वेश्चन है, तभी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है कि क्या आप इनकार करते हैं। अब जो भी वो इनकार करते हैं वो एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स में आया हुआ है जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों दिख रहा होगा। सो यहां पर हम बोल देंगे that you stole the watch, ये हमारा हो गया Clause, क्योंकि ये एक हिस्सा बना हुआ है मेन सेंटेंस का। मेन सेंटेंस है do you deny और ये एक हिस्सा बना हुआ है जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला। सब्जेक्ट है हमारा यू और प्रीडिकेट है स्टोल the watch, तो इसे हम Clause कहेंगे। सेवंथ देखते हैं, no one knows who he is. अब ध्यान से देखते हैं तो यहां पर हमें नोज एक वर्ब दिखी और दूसरी दिखी स्टेट रिलेटेड वर्ब is. इसका सब्जेक्ट दिखा ही और नोज का सब्जेक्ट दिखा नो वन। सो यानी कि यहां पर भी ये मतलब हुआ कि एक मेन सेंटेंस होगा और एक उसका हिस्सा होगा जिस जो कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स होंगे जिसमें उसके अंदर भी आपको एक सब्जेक्ट और प्रीडिकेट मिल रही होगी, उसे हम Clause कह देते हैं। तो सबसे पहले कोशिश करते हैं मेन सेंटेंस की, क्योंकि इसकी बात की जा रही है। नो वन नोज, कोई नहीं जानता, ये हमारी बनेगी मेन सेंटेंस। और वो क्या नहीं जानता, वो कोई चीज़ होगी, तो वहां पर चीज़ ना आकर के ग्रुप ऑफ वर्ड्स आए हुए हैं जिसमें आपको सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिलेगा। सो यहां पर जो आपको सब्जेक्ट ही मिल जाएगा, हु जो है कनेक्टिंग वर्ड है, ही हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा और इज यहां पर स्टेट रिलेटेड वर्ब हो जाएगी। ये हमें मिल गया सब्जेक्ट प्लस प्रीडिकेट जो कि एक मेन सेंटेंस का हिस्सा बन करके आया हुआ है। मेन सेंटेंस है नो वन नोज और इसे ही हम Clause कहते हैं। एट्थ देखते हैं, he saw that the clock had stopped. उसने देखा, अब जो भी चीज देखी होगी वो कोई नाउन होगी, बट यहां पर नाउन ना आकर के ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ गए। इसमें हम पहले कोशिश करते हैं ये ढूंढने की कि वहां पर वर्ब कितनी है। एक वर्ब है सॉ और दूसरी वर्ब है हैड स्टॉप्ड। अब इन जब ये दो वर्ब आई हुई तो इनके कोई सब्जेक्ट भी होंगे। सॉ का सब्जेक्ट है ही और हैड स्टॉप्ड का सब्जेक्ट है the clock. हमें दो सब्जेक्ट भी मिल गए, हमें दो वर्ब भी मिल गई एक ही सेंटेंस में। इसका मतलब ये है कि एक मेन सेंटेंस होगा और दूसरा कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड्स होगा जो कि मेन सेंटेंस का हिस्सा बन करके आया होगा, जिसमें हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। He saw हमारी ये मेन सेंटेंस होगा, उसने देखा। अब जो उसने चीज देखी होगी तो वो क्या है, वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स में आई हुई है कि that the clock had stopped, कि क्लॉक रुक गई थी। सो यहां पर जो the clock है ये सब्जेक्ट है हैड स्टॉप्ड वर्ब का, और ये एक हिस्सा बन करके आया हुआ है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जो कि मेन सेंटेंस he saw का एक पार्ट है जिसके अंदर हमें सब्जेक्ट और प्रीडिकेट दोनों मिला, तो इसे हम Clause कह देते हैं। अब आपको कमेंट बॉक्स में नाइन्थ में मुझे Clause को आइडेंटिफाई करके कमेंट करना होगा कि कहां पर इसमें Clause का यूज किया गया है। तो सेंटेंस है I earn whatever I can, I can. इसका हिंदी मतलब ये होगा कि मैं कमाता हूं जो भी मैं कमा सकता हूं। अब मुझे आप इसमें Clause के बारे में आइडेंटिफाई करके बताएंगे कि सेंटेंस में कहाँ Clause का यूज किया गया है। I hope आपको Clause अच्छे से समझ में आया होगा कि कैसे हम Clause को सेंटेंस में आइडेंटिफाई करते हैं, यूज करते हैं और कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है Clause सेंटेंस में। एक बार फिर से आपके रिवीजन के लिए बता देता हूं कि वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों मिले और वो एक सेंटेंस का हिस्सा बन करके आ रहे हों, उसे हम Clause कहते हैं। मैंने आपको टोटल एट एग्जाम्पल की मदद से समझाया कि कैसे हम Clause को आइडेंटिफाई कर सकेंगे। अगर आपको कोई डाउट्स है तो मुझे कमेंट करिए ताकि आगे आने वाले वीडियो में मैं उसे क्लियर कर सकूं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।